नमस्कार मैं हूँ श्राहिदा और नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर आनंद भारदवाज आपका जाना पैचाना वास्तू कंसल्टेंट और आज का कारिक्राम बेहदी खास क्योंकि आज हमाँ बात देने के अब गर की दिशाओं के बारे में और आज के घर की दिशाओं जो है वो बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि वास्तू का पूरा आधार ही घर के दिशाओं होती है और घर की दिशाओं का सही ग्यान आपके जीवन के अंदर खुशिया या पर दुख लेकर आ सकता है क्योंकि वास्तू के अंदर बेदी खास तरीके से हम आपके लिए लेकर आए हैं आज को है कारकरा जी हाँ ये तो वास्तू की दिशाओं हैं जो कि अभी अभी हमने आपको दिखाया भी कि वास्तू की दिशाओं का अपना रहसे होता है ये रहसे क्या है ये रहटिस्त से क्या होता है कि दिशाओं के अपने असर होते हैं, positive होते हैं नegative होते हैं लेकिन अच्छी बात ये है कि अगर हम धिशाओं को ठीक तणा से use करना सीख जाएं तो हम जी जाते हैं हमें दोलाई ने याद आ रही है कि जो दिशाओं का असर जान जाते हैं वो भागे को पहले ही पहचान जाते हैं बच जाते हैं खाने से ठोक रहें औरों को भी वास्तु का ग्यान देते हैं साथ आज हम बात करेंगे उन सब दिशाओं की जिनका असरा हम सोचते हैं के negative होता है positive होता है दिशाओं कौन सी positive कौन सी negative होती है इसलिए आज हम आपको बताएंगे किस सरा से आपने negative directions को आपने भले के लिए use करना है तो आप सीख जाएंगे कि कोई भी negativity आपका भला कर सकती है जरा सोचिए इंग्लिश में जब वास्तु लिखते है वी ए स्टी यू इसको अगर आप उल्टा लिख देंगे तो भी उससा बन जाता है यू टी से वी कमाल की चीज़ है वास्तु बड़ इसमें कलाकारी आपकी है कि कैसे सीजाते हैं आप negative को positive बनाना और लगतार आपको खास जौनकारी हम आपको देंगे क्योंकि ये दिशाओ की बात है बास्तु के गूर सकते की बात है तो सबसे पहले देर ना करते हुए बात करेंगे पहले magical formula के बाले जी दक्षिन पस्टीम जो दिशा होती है वहाँ पर फ्रिवेश का होना यहीं आपकी main entry का होना वहाँ पर अच्छा नहीं होता कभी भी southwest में आपकी main entry नहीं होनी चाहिए यहाँ पर underground panic attack होता है तो घर का जो मुख्या होता है उसके life के उपर attack पर सकता है दूसरा क्या है कि सेवर कर जो tank यहाँ पर होता है septi tank वो नुक्सान करता है डेन कर देता सारी property को अभी हमें याद आया किसे ने हमें बुलाया था लास्ट वीक बैंगलोर में उसने बहुत बड़ी कोठी मनाई बैंगला मनाया उसने बहुत बड़ा और उसमें तीन तरह के पानी साउथ वैस में लगा दिये के पोस्टर लगाएं तो आपको मिलेगा सुख चुलिए मारे सब कॉल जुड़ गई है सबसे पहली जैश्री उनसे हम बात करेंगे जैश्री जी स्वागत है आपका जैश्री जी एक अनुरोध आपसे की टीवी सेट का वॉल्यूम या तो आप आफ कर लीजी या फिर कहीं दूर आकर बात कर लीजे आपका अपना खुद का दर्वाजा कहा है किस दिशा में है कुछ और चीज़े बताईए वह पस्चिम दिशा में है जी जी देखिए दिशा जो पस्चिम दिशा की बुरी नहीं होती अच्छी दिशा होती है आपका अगर में गेट अगर पस्चिम के मदे में है तो बिल्कुल ठीक है कोई समस्या नहीं पस्चिम के साउथ वैस में कभी नहीं होना चाहिए अच्छी दिशाएं होती है पूर जी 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 समझ गया है बहुत अच्छा question आपने किया है ये आज का आपको बता है कि scientific वास्तु का एक part होता है जिसमें कम ये मानते हैं कि जो दिशाएं ही सब कुछ नहीं होती है दिशाओं के इलावा energy भी कोई चीज होती है जो की जमिन के नीचे से निकलती है आसपास से आत किया जाता है बहुत अच्छा और अपने scientific स्वाल किया धन्यवाद बहुत बहुत तो वास्तु का element भी बेदी खास है क्योंकि आज हम आपको बताने जा रहे हैं इस element में कि कैसे आप अपने अंदर का जो तराव है दूर कर सकते हैं आप सी प्रेविम को जो है बढ़ा सकते ह आपका भागे भी चमक सकता है यह बताएंगे आज के वास्तु element में लेकिन फिलहाल हम जान लेते हैं अरण जी से दूसरा magical formula साथियों उत्तर दिशा जो होती है यह आपको बना सकती है धनवान उत्तर दिशा धनवान कैसे बनाती है अगर यहाँ पर आप रखते हैं अपना cash box यहाँ पर cash counter लगाते हैं अगर आप business करते हैं तो इसके लावा एक बड़े-बड़े समुद्र के जो poster होते हैं वो यहाँ हमारी के ऊपर या उसके बीतर आप रखें एक golden color का मेरू शिरियंतर थोड़ा सा पहाड की shape का होता है छोटा सा मिलता मार्केट में उसको रखें तो आपको मिलेगा धन का लाव एक color जोड़ी है हमारे साथ अन्नू है बेलगाओं से उन्चे हम बात करें किस वागत है अपका अन्नू जी जी अन्नू जी गुड इवनिंग सर्थ गुड इवनिंग इस क्या हम अपने स्पीडियों के मिलें से उटेंसिल दोने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं आपकी बात समझ गए आपने क्या करना है कि जो आपने ने कंपाउंट बनाया है आपने बिलकु ठीक है स्क्राइर कर लिया और एक और डो दो के रिशियो में होता है तभी कोई समस्या होती बात दुसरी बात आपने बोले के सीडी के नीचे आपने को जगा सोइने यो बैठने के लिए अजिए एक स्लेपा गालने जिससे के ऊपर के जो वाइबरेशन्स हैं वो नीचे ट्रेवल ना करें चलिए नीरा से बात करेंगे चंदरबुर्ट से हमारे साथ जोड़ी है नीरा जी स्वागत है आपका पानी का पानी का पानी का पानी का एक घड़ा वो अपने उतर दिशा में आपने प्लेस करना है साथ ही लगाना एक बहुत चोटा सा मिरर जो की सिंग के अपोजिट्स अपना रिफ्लेक्शन दे वो लगाना है आपने नौर्थ के वाल पर उसमें आपका सिंग उठके वहाँ से नौर्थ में दिखाई पड़ेगा आपका वास्तू ठीक हो जाएगा लगातार आप हमें कॉल कर सकते हैं और टीवी स्क्रीन के उपर आपको नजर भी हमारी इमेल आईडी आएगी उस पर भी आप हमें मेल कीजिए लेकिन बिल्कुल हम आपको अब बता दें कि बोलती दिशाएं भी हमारा एक खास अंक होता है जिसके अंदर हम आपको हर बार एक ऐसी खास दिशा के बारे में बताते हैं जो आपको बहुत पायदा पहुचा सकती है जी ओ, सवाल पूचते वे उसका जैपना जो वॉल्यूम है उसको बंधकरने तिवी का बार बर कहते हैं बहुत अशा लगता है जापके सवाल आते हैं हमारे पास सभी सुने असको जी हाई ये भी बहुत बहुत खास बात इन्होंने बताई है कि TV साथ का वॉल्यूम आपको आफ रखना है तब ही बात करनी है परार आरंजी से जानेंगे आज की बोलती दिशा है साथियों आज हम आपको बताने वाले हैं उस दिशा के बारे में जिसको मानते हैं सबसे ज़्यादा बेकार दिशा सबसे ज़्यादा रेगड़ी दिशा वो है साउथ वेस्ट दक्षिन पश्चीम अगर ये साउथ वेस्ट इतना बुरा है इतनी बुरी दिशा है तो हम क्यों कहते हैं कि वहाँ पर आपका जो मुख्या राना चाहिए वहाँ पर आपका धन वहाँ पर राना चाहिए वहाँ पर ऐसा इसलिए है क्योंकि जो साउथ वेस्ट है अगर आप साउथ और वेस्ट में खिड़ियां कम बनाएंगे और नॉर्थ और इसमें से खिड़ियां दरवाजे जादा खोल देंगे तो वो जितनी भी इनर्जी नॉर्थ और इस से आ रही है वो सबकी सब आके कहां रुकेगी वो रुकेगी साउथ वेस्ट में इसका मदलब वहाँ पर जहाए जो सबस्यादा पॉजिटिविटी का स्थान बन जाएगा वहाँ पर आप जहाए अनाज को मंडार महां पर करें अपना पैसा वहां पर रखें और यहां पर जहाए एक छोटा सा मना दें रॉग आपके बास बहुत कब आरी रतनेश पूरे घर का अगर वास्तु खड़ाब हो तो क्या करना जाए जी जी पूरे घर का अंदर गर में सब कुछ उल्टा है देखिए आपको बताते हैं एक बहुत अच्छा स्पिरूचल फार्मूला होता है अगर पूरा का पूरा मकान अग मेरा घर बहुत पॉजिटिव है उसके इलावा जो आपको उपाये बताते हैं इसमें जो कोई छोटे मोटे उपाये कर पाएं जैसे के नौर्थ इसमें पाने का कोई छोटा मोटा वहाँ पे लगाए फॉंटेन और पूरब के खिडिकियां खोल दें तो भी आपके घर में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वाइबरेशन आजाएंगे कभी मकान को कर्स ना करो कभी उसको जह है आप ऐसा ना बोलो कि मकान मेरा बेकार है आश्रवाद देदो कि मेरा मकान बहुत अच्छा है और मुझे बहुत यागे फली बूत होगा बहुत अच्छा फार्मूला पॉजिटिव वाइबरेशन आच्छा होगी माजिकल फॉर्मूला नंबर 3,4 और 5 की साथी साथ होगा वास्तु एलेमेंट भी बने रहे हैं हमारे साथ देखते रहे हैं मेरा वास्तु मेरा भाग कर वास्तु होता है वो पूरी तरीके से घर के दिशाव पर ही आधारित होता है तो सही डारेक्शन का आपको पता होना बहुत जरूरी है तब ही आपके घर के जो वास्तु दोश है उनका आप दबा पाएंगे और इन सभी बातों पर चरशा देने के लिए हमारे साथ जैसे के आपको पता है रॉक्टर आनद भार्वाज जी है जो की जाने मारे वास्तु कंसल्टेंट है लेकिन फिलाल अब आगे बढ़ेंगे औ कोई ना कोई रुकावट कर सकती है तो ध्यान देंगे आपके जो विवा योग बच्चे होते हैं जो बच्चे आपके जह बड़े होते हैं उनकी शादी करने हैं उनको हमेशा आप रखें नौर्थ वेस्ट में यूदि शादी की तैयारी हो रही है और डेट निकला ही और जिसका सम्मझ शादी से होता है इसके लावा जहां पर आपने सब स्मान रखा वहाँ पर कुछ मंगलकारी पृतिक वहाँ पे रखें जैसे कि नार्यल होता है चांदी के सिक्टे होते हैं लाल कपणे में गोटा लगा हो ज्यादा नमस्कार सब नकें अभी में अरह आपका जो दर्वाजा में हमारा दर्वाजा उस्में भूला के देखिश्में खुले नौर्थ में साउथ में इस यह फरण नहीं पड़ता है जरूरी यह है कि आपका जो टॉलेट है, वो आपका बने या तो West में या North West में या फिर बने middle of South में साथ के बीचने मनें और उसके जो WC की जो Latin Sea होती है, वो हमेशा लगाए आप North Facing और पानी इसमें होना चीए या तो North के दिवार पर, या East के दिवार पर एक और कॉलर है हमारे साथ उन से हम बात करेंगे हेमा जी स्वागत है आपका हेमा जी जुड़ी हुए इस वक्त लाइन पर हमारे साथ कांगड़ा से स्वागत है हेमा जी अगर सुन पा रही है तो बात कीजिए हेमा जी अब तक अबास पहुच रही है लगता है कि संपर्क नहीं हो पा रहा है एक और कॉलर जुड़ गई है सीमा उन से बात कर लेते हैं स्वागत आपको सीमा जी हलो जी सीमा जी हलो सीमा जी अब तक अबास पहुंचे तो बात कीजिए जी आपकी बास समझ गया है आपने क्या है कि आपके घर में दो दर्वाजें एक नौर्थ में एक साउथ में हमें ऐसा लगता है कि आपके घर में आप जाए साउथ को जादा यूज़ करते हैं नॉर्थ को कम यूज़ करते हैं आप क्या करें कि साउत के दरवाजे को यूज़ करना या तो बंद कर दें चोटी सी बास्तूकी क्लास भी आपकी हो जाती है गर बैठे आप बहुत कुछ सीख जाते हैं एक आउलर जुड़िये मान साथ रेनु उनसे बात कर लेते हैं स्वागे त्यपकर रेनुजे हाँ, हेलो जी रेनुजे हेलो रेनुजे अब तक आप भास पॉच रही है हाँ, हाँ जी नमस्ते जी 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 समझ गया आपकी बात को देखें किचन आपने बनानी है आपकी जो किचन होनी चाहिए आपकी साउथ इस में होनी चाहिए और आपका जो टोलेट है वेस्ट में एक चोटा सा फार्मूला फिर से नोट कर लो सब लोग अगर आप कॉपी पैन लेके बैठे हैं वेस्ट का फार्मूला आप लिखिए नौर्थ िस्त रहे साथाइव एसाथ थुम्हारा नौर्थ वेस्ट में डॉंडा आजिपी प्यारा साउथ इस्ट में हो भुले हैं साथ उपको या। प्रब्लिस हो सकता है कि अगर के बीच ओबीच टॉलेट है आपके ब्रहम स्थान पे बीच ओबीच बना है यह सबसे बड़ा वास्तान में तो कुछ भी नहीं होना ची कभी भी सीड़ी ना हो टॉलेट ना हो अगर ऐसा रहा तो आपको इसको बदलना ही पड़ेगा वैसे तो दोश है यह चारिए बिलकुल अब तयार हो जाए उस खास वास्तो एलिमेंट के लिए जो कि आपके जीवन में प्यारी पर बड़ेगा साथ किसी तरह की तानाव है या फिर कोई परिशानी चल रही है तो वो भी दूर हो जाएगी आए जानते हैं कि क्या है आज का वास्तो एलिमेंट क्या लेकर आए इस मैजिकल बॉक्स पर आप शाहिदा जी हम लाएं एक स्पैशल एलिमेंट जो कि वैसे तो हम इसकी बाते बहुत करते रहते हैं और लोग हमसे पूछते भी है कि यह होती क्या चीज है किस्टल बॉल आए है आज हम दिखाने के लिए यह क्या कर करते हैं जादा जादा अचा रहेगा और एक ध्यान रखेंस को हमेशा जोड़े में यूज करते हैं कभी सिंगल यूज नहीं करते साउथ और वैसमें से कभी उजना करें वरना उसी एनर्जी को यह मल्टिप्लाई कर देगा वैसे दिखने बहुत खुबसूरत है और एक श कर आमतर पर यहीं मिलता है जी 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 यह बात अलग है कि मुद्ध जैस के साई शूटा बड़ा होता है कभी कभी रियल क्रिश्टल होता है वैसे यह बेजिम गलास का होता है वो भी काम करता है चली तो कहीं से भी आपको मिल जाएगा लेकिन अब आगे बढ़ जाते हैं औ अपना च्वाथा मैजिकल फामला भी तो वहाँ पर रह सकते हैं यहां शिशे के पावल में बावल में चोटा सा थोड़ा सा पानी भरें और उसके अंदर जहें दो कमल के फूल डालें और थोड़े से उसके अंदर डालें आप टंबल डालें तो यह एनर्जाइज हो जाएगा आपका नौर्टीस बहुत जादा पार चर्चा होगी मैजिकल फॉर्मला नबर फाइफ के बारे में फलाल बने रही है हमारे साथ और देखते रही है मेरा वास्त तुम्हेरा भाग करते हुए कि वेलकम बाक अगैन तो हाज हम आपको यू चर्चा करते हुए और साथ यह जानकारी भी दे रहे हैं कि घर के दिशाएं कौनती सही होती है वास्तो अनुसार शुली आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं पांच्वा मैजिकल फॉमला साथ है अगर आपके फैक्टरी है आप बिजनस करते हैं और आप यह वहाँ पर डील करते हैं आपको वास्ता पड़ता है कौन्टिटी और कौलिटी से तो ध्यान करें कि कौन्टिटी और कौलिटी जो है इसकी दिशाएं जो उन सी है इनको जानना बहुत ज़रूरी है Quality के लिए दिशा होती है East इसको कहते हैं गुणवत्ता के लिए और quantity के लिए होती है North लेकिन इन दोनों में बहुत बढ़ी दुछमनी है जब quantity बढ़ती है तो quality घर जाती है इन दोनों को आपने रहना अपने control में तो क्या करना है आपने आपका QC Department होता है जो आपका QC Department होता है उसके में सबका face रखें आप East में और जो production वाले हैं उनका face कुछ North में रखें कुछ East में रखें और अपना face हमेशा रखें नौर्थ में तो इन दोनों को आपको लाब मिल जाएगा प्रोडक्शन वालों का मुख उत्तर में होने से ज़्यादा प्रोडक्शन मिलता है आपको इसके साथ आपका जो cash box है जहाँ पर आपने पैसा रखा वा जहाँ पर आपकी पेपर रखें में आप रखें चोटा सा सिट्रिन स्टोन का चोटा सा रॉक रखें तो आपका धन उसमें बढ़ता रहेगा और दिल्ली से हमारे साथ सुमन जुड़ी उनसे बात करेंगे आप स्वागत है आपका सुमन जी सुमन जी टीवी सेट का वॉल्यूम आफ कर लीजिए फिर बात कीजिए अपके अवास बिल्कुल भी साफ नहीं आ रही है सुमन जी लगता है कि इनके साथ संपर्ख टूट गया है और जैसा कि आज आननजी ने बहुत अच्छी जानकारी आपको दी घर की दिशाओ के बारे में ग्यान दिया वास्तू के अंदर क्या चीज़े खास होती हैं उसके बारे में ग्यान दिया तो इसे से जोड़ी ये पूरी जानकारी देने के लिए सबसे बलत आपको धन्यबाद करेंगा रगजी कि आपने टाइम निकाला आप स्टूडियो है और इतनी सारी जो जानकारी है साजा किया अपने दर्शकों के साथ हमें उमिदे कि मारा कारिकरम आपको जरूर पसंदाया होगा तो अगले अपते फिर मुलाकत होगी आपसे एक और खास विशे के साथ तब तक के लिए दीज नविज़ा आपसका नविज़ा आपसका नवस्कार